हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में और इरिगेशन की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए चलिए आज हम लोग अपना अगला लेक्चर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने वादा किया था कि अब अगला लेक्चर हम लोग का कैनाल हेडवर्क्स का होगा, जिससे आपके डिप्लोमा के एग्जाम में निश्चित रूप से क्वेश्चन आने ही आने हैं। अगर आता है क्वेश्चन तो एक अच्छा खासा नंबर ऑक्यूपाई करेगा, जिसमें ये डायग्राम और उसके पार्ट निश्चित रूप से पूछे जाते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कैनाल हेडवर्क क्या होता है, चैप्टर का नाम क्या है और उसके आ, उसको वो क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में जरा हम लोग बात करते हैं। देखिए, कभी भी कोई नहर निकाली जाती है तो उसमें पानी कहाँ से आता है, तो वो नहर किसी न किसी नदी से निकाली जाती है, ठीक है। और जब वो किसी नदी से निकाली जाती है तो नदी से पानी को नहर में मोड़ने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम लोग कहते हैं Diversion वर्क, ठीक है। तो और वो कैनाल का सबसे हेड पॉइंट होता है। Head point in the sense का मतलब क्या हुआ, हेड से कैनाल का हेड होता है और वहीं से पानी निकल के उसके टेल तक पहुंचता है। इसलिए जो हेडवर्क वाला काम होता है उसको हम लोग हेड वर्क Diversion वर्क भी कहते हैं। हेडवर्क Diversion या कैनाल हेडवर्क का मतलब हुआ नदी से पानी को नहर में मोड़ने की प्रक्रिया को हम लोग Diversion वर्क कहते हैं और इस पूरे व्यवस्था को हम लोग कैनाल हेडवर्क Diversion कहते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग इसके बारे में देखते हैं कि एक कैनाल को जब निकालना होता है किसी नदी से तो उसके लिए क्या क्या अरेंजमेंट करनी पड़ती है और उसमें क्या क्या उसके कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, ये नदी यहाँ से ऐसे फ्लो कर रही है इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में नदी फ्लो कर रही है, ठीक है ना। इसका डायरेक्शन यहाँ पर एरो से दिखाया गया है, नदी इस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है। फ्लो की जाती है तो देखिए हमेशा जब नदी की चौड़ाई कहीं पर काफी ज्यादा होती है, कहीं पर जाके नदी की चौड़ाई क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि नदी की चौड़ाई जहां पर कम होती है Diversion हमेशा वहीं से करना चाहिए। नदी की चौड़ाई जहां से कम होती है Diversion हमेशा वहीं से करना चाहिए। समझ में आ गई होगी बातें। तो एक चीज बताइए क्यों, क्योंकि भाई देखिए क्या उसका रीजन है। देखिए काफी इसको सिमट करके नदी, नदी तो ये देखिए ये इम्बैंकमेंट है, इम्बैंकमेंट क्या कर लीजिए, इसका नेचुरल इम्बैंकमेंट हुआ है। नदी का ये जो है ना वो किनारा है, बैंक है नदी का। इम्बैंकमेंट तब कहते हैं जब आर्टिफिशियली उसको किया जाए, तो इम्बैंकमेंट ना करके हम उसका बैंक कह सकते हैं। ये किनारा है, किनारे पर से ये दीवार बनाई गई है जिसको गाइड बैंक हम लोग कहते हैं। ये दीवार क्यों बनाई गई है, दोनों तरफ ये दीवार होती है, क्यों बनाई जाती है, क्योंकि इससे नदी पर यहाँ पर दबाव बढ़ जाता है ना, जब पानी इसमें जाता है तो स्कोरिंग होने का चांस बहुत ज्यादा रहता है। स्कोरिंग मतलब होता है घिसाव या कटाव। जब नदी जहां पर पतली होती है तो पानी रफ्तार से निकलता है और उसकी वेलोसिटी के कारण वहां पे अगल बगल की मिट्टी में स्कोरिंग होने का चांस बढ़ जाता है। इस वजह से यहाँ पर ये दीवारें बनाई जाती हैं सबसे पहले तो, ठीक है। और उन दीवारों में सबसे पहले इस जगह पर बीच बीच में नदी के बिल्कुल एक दीवार बनाई जाती है, जिस दीवार को हम लोग वियर कहते हैं, ठीक है।
वियर मतलब पानी कहीं पे बह रहा और उसके बीच में एक दीवार बना दी जाए तो उसको हम लोग वियर कहते हैं। वियर कई टाइप के होते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। वियर का ही एक टाइप बैराज है, हालाँकि उनको अलग अलग नाम ले लिया जाता है कि what is difference between weir and barrage, ठीक है, वियर और बैराज में डिफरेंस क्या है। लेकिन हम लोग पहले बात करेंगे कि एक वियर, कॉमन सी बात, एक दीवार है जो ऐसे बनाई गई, ठीक है। अब नदी की चौड़ाई में जब ये दीवार आप बनाएँगे तो क्या पानी इसमें आर पार जा पाएगा? नहीं जाएगा। तो फिर वो पानी का लेवल क्या होगा? अप होने लगेगा। आप ही सोचिए, जब भी कोई नहर निकाली जाएगी तो आप जानते हैं कि नदी का लेवल हमेशा डाउन होता है क्षेत्र में, और नहर ऊँची नहीं रहेगी तो खेतों तक पानी कैसे जाएगा इस टाइप से। तो हमेशा नदी में पानी का लेवल ऊपर उठाते हैं और फिर नहर में ऐसे निकालते हैं ताकि नहर ऊंचाई से निकल के खेतों तक पानी पहुँच जाए। तो ये पानी का लेवल कैसे ऊपर उठाएँगे नदी में? नदी इस लेवल पे ऐसे बह रही थी, यहाँ पर उसके आगे दीवार लगा दीजिए और दीवार में अब पानी भरेगा और पूरे क्षेत्र में फैलना शुरू करेगा। पानी नदी में से ऊपर उठेगा और अगल बगल के क्षेत्रों में फैलेगा। जब ये ऊंचाई पर आएगा तो ये नहर में अपने आप क्या हो जाएगा, साइड से निकलने लगेगा। तो देखिए यहाँ पे ये दीवार बनाई जाएगी है जो अप स्ट्रीम में, ये अप स्ट्रीम यहाँ पर देखिए यूएस का मतलब अप स्ट्रीम है और डीएस का मतलब डाउन स्ट्रीम है। डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम मतलब जहाँ से पानी आ रहा होता है उसको अप स्ट्रीम और जिधर को जा रहा होता है उसको डाउन स्ट्रीम कहते हैं, ठीक है। तो अप स्ट्रीम में जब पानी है यहाँ पे तो हमेशा यहाँ पे अगर बियर आपने बनाया है, वियर यहाँ पे बना तो पानी का लेवल इस जोन में उठने लगेगा। और देखिए यहाँ से कैनाल निकाली गई है ऐसे, ये आपकी कैनाल जो है वो निकाली गई है, ये कैनाल आपकी निकल रही है, ठीक है, ये कैनाल निकली आपकी, ठीक है। तो ये कैनाल जो जा रही है आगे की तरफ, इसमें ये पानी जाने लगेगा। लेकिन देखिए कई सारी व्यवस्थाएँ इसमें क्यों कही गई हैं, जैसे ये जहां जिस साइड से नहर निकाली, अच्छा इस ये एक डिवाइडिंग वॉल है, डिवाइडिंग वॉल मतलब एक दीवार है जो पानी को डिवाइड कर देती है। तो ये बीच में मत समझिएगा आप इसको, बिल्कुल ये मत समझिएगा ये जो पूरी बियर है उसके बीच में है, वो एकदम किनारे पर है। ये चौड़ाई आपको दिखाने के लिए कम लग रही है, नदी बहुत चौड़ी होती, बहुत चौड़ी, तो ये जो डिवाइडिंग वॉल है ना वो नहर वाले किनारे के काफी पास होता है। क्यों? क्योंकि देखिए जब पानी यहाँ से बहुत स्पीड में आता है ना इस टाइप से, यहाँ पे इस टाइप से बहुत स्पीड में आता है, तो जब इस भाग में पहुँचता है तो इस भाग में पानी स्थिर होने लगता है। क्यों? क्योंकि ये डिवाइडिंग वॉल इस इतने दूर के एरिया को शांत कर देता है। शांत मतलब देखिए ऐसे पानी पहुँचा और बहुत पानी में हलचल है, क्योंकि आगे एक दीवार है तो काफी हलचल मची हुई है, तो फिर उसमें एक साइड बना करके स्टिल पॉन्ड क्रिएट कर दिया। स्टिल पॉकेट भी इसको बोलते हैं हम लोग, स्टिल पॉन्ड बोले, स्टिल पॉकेट बोले। इस जोन में पानी की गति काफी कम होती है। क्यों पानी को रोका जाता है, ऐसे क्यों नहीं नहर में? क्योंकि देखिए नदी के पानी में भारी मात्रा में सिल्ट मिली होती है और वो सिल्ट अच्छी तो है, नहरों में चली जाए तो फर्टिलिटी इंक्रीज करती है, लेकिन ज्यादा मात्रा में सिल्ट जाने की वजह से नहरों के चोक होने की संभावना ज्यादा रहती है। जैसे देखते हैं नदियों के अगल बगल कितना ग्रे कलर का सैंड बिखरा होता है, महीन सिल्ट की बालू बालू या सिल्ट उसमें होता है। तो हम चाहते हैं कि वो सिल्ट इसी में बैठे धीरे धीरे तो बैठने के लिए पानी का शांत होना ज़रूरी है। अब पानी जब इस जोन बहुत तेज़ी से आ रहा है, इस इस क्षेत्र में जब पहुँचता है डिवाइडिंग वॉल के उस साइड में तो इस जोन में पानी जो है ना, वो थोड़ा स्थिर हो जाता है, जिससे उसमें जो सिल्ट घुली रहती है, वो धीरे धीरे क्या होती है, डाउन होने लगती है और नीचे बैठ जाती है, ठीक है? और ऊपर से छन करके पानी कैनाल में क्या होता है, पहुँचने लगता है। तो ऊपर पानी का लेवल उठा और कैनाल में जाने लगा साफ़ पानी, लेकिन सिल्ट तो नीचे इकट्ठा होता जाएगा ना बैठते बैठते, और जाने का उसको जगह मिल नहीं रहा है। तो एक टाइम आएगा कि स्टिल पॉन्ड में सिल्ट की ऊंचाई काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, उससे क्या होता है, फिर से वो सिल्ट ऊपर उठ के नहर में जा सकती है। इसी में सोचिए इसका बालू आया और बालू इसमें इकट्ठा होने लगा, बालू या सिल्ट सिलिका इसमें इकट्ठा होने लगा, तो एक टाइम वो कैनाल में जाने लगेगा। तो उससे बचाने के लिए नीचे गेट लगे होते हैं। देखिए ये चीज समझिएगा, ये दोनों ना पियर्स हैं, पाए हैं, ये दो जो बने हैं पाए हैं, दीवार बनी है, उनके बीच बीच में ये गेट लगे हुए हैं, ठीक है ना। इन गेट से क्या होता है, इनको जब खोला जाए, ये काफी नीचे होते हैं, लाइक ये नहर में ऐसे पानी जा रहा है, सपोज ये नदी है आपकी, नदी का लेवल है, नदी का लेवल से पानी नहर में जा रहा है, और नीचे एकदम नीचे जो बियर ऐसे खड़ी थी ना, जो ऐसे पूरी बियर वॉल खड़ी थी, उसके नीचे तली में सिल्ट के लिए ये गेट लगाया बोलते हैं, जिसको स्लूस गेट या अंडर स्लूस बोलते हैं। इनको हम लोग दूसरा नाम क्या देते हैं, अंडर स्लूस। अंडर स्लूस का मतलब क्या होता है, अंडर स्लूस या स्कोरिंग स्लूस बोलते हैं इसको। अंडर स्लूस का मतलब जब भी स्टिल पॉन्ड में सिल्ट की ऊंचाई बढ़ जाती है तो फिर इन गेट्स को उठा दिया जाता है, खोल दिया जाता है, और इनके अंदर से सिल्ट जो है इसमें से होकर के डाउन स्ट्रीम में क्या होती है, निकल जाती है। फिर उन गेट्स को बंद कर दिया जाता है और फिर नहर का लेवल उठ करके, नदी का लेवल उठ करके कैनाल में पानी जाने लगता है। I hope समझ में आ रहा होगा। इस डिवाइडिंग वॉल का काम क्या है, ये जिस, अच्छा कभी कभी ये था कि एक तरफ नहर निकाली गई है, दूसरे तरफ भी निकाली जा सकती थी, तो फिर यहाँ पर भी एक डिवाइडिंग वॉल बना करके इसमें स्टिल पॉइंट क्रिएट करते और इधर की तरफ पानी को डाइवर्ट कर सकते थे। तो दोनों चीजें हम लोग के साथ हो सकती थी, ठीक है ना। तो अगर आप इसको समझ चुके हैं कि इसमें ये सिल्ट को निकालने का काम करता है डाउन स्ट्रीम में, ठीक है। ये फिर क्या है, नहर की तरफ में ये क्या बने हुए हैं, ये नहर की तरफ में ये भी पाए हैं, पाए मतलब पियर्स हैं, और इन पियर्स के बीच बीच में ये जो दिख रहा है ना वो गेट है, इन गेट्स को उठाया जाता है। जैसे ये नहर का लेवल है, अगर आप इसको ऐसे समझिए, इसको इस व्यू से देखना शुरू करेंगे ना, तो सपोज करिए कि ये कैनाल ऐसे निकल रही है, नदी का पानी जो है वो ऊपर उठ गया और वो कैनाल में अब जाने वाला है, लेकिन वो कैनाल में ऐसे नहीं जा सकता है नदी का पानी। नदी का पानी कैनाल में जाने के लिए ऊपर ऐसे गेट लगे होते हैं, ठीक है, और वो गेट में ऐसे फाटक लगा होता है। इन फाटक को उठाएँगे ऐसे। तो जब इन देखिए ये मान लीजिए ऐसे पानी डाइवर्ट हुआ है। अच्छा ये अगर हम इसको ऐसे देखें तो देखिए ये दीवार है, ये सपोज उस व्यू से देखिए, ऐसे देखिए नीचे की तरफ, वहाँ खड़े होकर अगर आप नीचे देखेंगे तो सामने कौन दिखाई देगा, ये दोनों एक्सट्रैक्टर, साइड में कैनाल दिखाई देगी। तो बस देखिए यहाँ पर सिल्ट एक्सट्रैक्टर गेट लगे होते हैं, ऐसे सिल्ट एक्सट्रैक्टर गेट लगे होते हैं। और इन गेट, ये सामने अगर आपको गेट दिख रहा है ना तो समझिए कि इसमें से सिल्ट डाउन स्ट्रीम में जाती है, नदी का पानी ऊपर चढ़ रहा है, चढ़ करके जब इसमें पहुंचेगा कैनाल में जाने के लिए तो यहाँ पर ये फाटक लगे होते हैं। जब इन फाटक को उठाया जाएगा तब तो पानी नहर में जाएगा, और फाटक को बंद कर दिया जाएगा तो पानी नहर में नहीं जाएगा। ये डायग्राम मैंने साइड से क्यों बना के समझाया, केवल समझने के लिए, इसको एग्जाम में आपको बनाने के लिए नहीं आएगा। तो आपको एक चीज समझ में आ गई होगी, क्या यहाँ पे समझ में आया होगा कि ये जो है ये फाटक लगे हुए हैं, ये सारे, ये तीन फाटक, चार फाटक हैं, एक दो तीन और ये चार, चार फाटक हैं जिनसे होकर के कैनाल में पानी जाता है। और ये जो बना हुआ है ये दोनों ये पाए हैं जिनमें फाटक फिट किए गए हैं। एक खोलेंगे तो कम पानी जाएगा, दो खोलेंगे तो और ज्यादा पानी जाएगा। तो जैसा पानी भेजना हो उस हिसाब से इसको रेगुलेट किया जाता है। इस वजह से इस पोर्शन को हम लोग रेगुलेटर बोलते हैं, ठीक है ना। रेगुलेट करने का मतलब होता है नियंत्रित करना। और रेगुलेटर इसको क्यों बोलते हैं, क्योंकि कैनाल में पानी कितना जाएगा उस फाटक ही उसका नियंत्रण कर पाते हैं। इसलिए ये जो कैनाल में पानी छोड़ने वाला पोर्शन होता है उसको कैनाल रेगुलेटर बोलते हैं या हेड रेगुलेटर बोलते हैं, ठीक है ना। इसको कैनाल रेगुलेटर या फिर क्या बोलते हैं हम लोग, हेड रेगुलेटर बोलते हैं। I hope समझ में आ रही होंगी चीजें। अब एक चीज आती है यहाँ पे कि चलिए ये चीज तो आपने घुमा लिया पानी को, अब एक चीज आती है यहाँ पर देखिए वॉल के साथ में, यहाँ पे देखिए ये कुछ वॉल टाइप की स्ट्रक्चर बनी है जिनको फिश लैडर बोलते हैं। फिश लैडर मतलब जब भी कहीं पर नदी का तल ऊपर उठा के अचानक फिर बियर को क्रॉस करके नीचे गिरता है तो काफी ऊंचाई से पानी नीचे गिरता है। तो अगर मछलियां नदी में हैं, हैं अगर क्या होती ही हैं, वो मछलियां अगर इस पर से अचानक ऐसे ड्रॉ करेंगी तो उन सबके लिए सूटेबल नहीं है, छोटी बड़ी कई टाइप की मछलियां हैं, तो उनको जाने आने का रास्ता देने के लिए अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम की तरफ एक बेफल वॉल्स टाइप की ऐसे स्ट्रक्चर बनाई जाती है। बेफल वॉल का मतलब क्या होता है, पानी देखिए इसमें से ऐसे जाएगा, ऐसे ये ऐसे घूमते घूमते जाएगा, पानी इसमें से घूमते घूमते ऐसे जाएगा, ठीक है, ऐसे घूमते घूमते जाएगा। तो घूमते घूमते जाने से क्या होगा, ये मछलियां इसके अंदर से होते हुए स्लोली निकल जाएंगी इस पार डाउन स्ट्रीम में। तो ये फिश लैडर का क्या काम होता है, इसको हिंदी में मछली सीढ़ी बोलते हैं। ये मछलियों को अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम में आने में मदद करती है। आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी। फिर ये गेट क्यों है, ये सिल्ट को निकालने के लिए है। ये गेट क्यों है, ये कैनाल में सप्लाई देने के लिए है। डिवाइडिंग वॉल क्या करती है, स्टील पॉन्ड क्रिएट करती है जिससे पानी यहाँ पर स्थिर हो जाता है। वियर का काम क्या है, अप स्ट्रीम में पानी के लेवल को उठाना होता है। गाइड बैंक क्या होता है, स्कोरिंग से बचाता है। स्कोरिंग मतलब क्या होता है, स्कोरिंग मतलब कटाव, और ये कटाव के मिट्टी के कटाव को रोकता है। ये सारे पार्ट्स होते हैं किसी कैनाल के हेडवर्क Diversion के, मतलब किसी कैनाल को मोड़ना हो तो इतने सारे पार्ट होते हैं। वन बाय वन चीजों को समझ लेते हैं। पहला पार्ट क्या होता है बताइए? वियर। कई बार एग्जाम में आपको क्वेश्चन आएगा तो कहेगा कि कैनाल हेडवर्क्स के सभी कंपोनेंट्स के नाम लिखिए और उनके बारे में समझाइए। तो आप सबसे पहले बात तो ये डायग्राम आपको मस्ट है, याद होना चाहिए, मैंने बना दिया है। अब आप एक बार भी अगर अच्छे से देख भी लिए हैं तो आप क्लियरली इस डायग्राम को बना सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज, इनके नाम लिखना और उनके बारे में थोड़ा थोड़ा लिखना। एक होती है डिटेल बात, कई बार इनके बारे में डिटेल भी पूछेगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा अभी सुनिए, डिटेल के बारे में भी हम लोग बात करते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले वियर या बैराज, ये वियर की जगह बैराज भी हो सकता है। क्या होगा अभी अंतर हम बताएंगे। वियर या बैराज क्या होता है, वो एक तरह की आ, पानी जो नदी होती है उसकी चौड़ाई की दिशा में एक दीवार होती है जो आप स्ट्रीम में पानी के लेवल को बढ़ाने का काम करती है, ठीक है। वियर का मुख्य काम क्या है, पानी के अप स्ट्रीम में यानी नदी के अप स्ट्रीम में पानी के लेवल को क्या करता है, वो उठाता है, ठीक है। डिवाइडिंग वॉल, डिवाइडिंग वॉल जिस दिशा में, जिस साइड में कैनाल बनानी होती है उस साइड में एक प्रवाह की दिशा में बनाई गई दीवार होती है जो अपने एक तरफ स्टिल पॉकेट क्रिएट करती है, जिसकी वजह से सिल्ट बैठ जाती है शांत होकर के और कैनाल में सिल्ट जाने से बच जाता है, ठीक है। अब अगली चीज होती है स्लूस है। स्लूस गेट मतलब इन गेट्स की बात करा, स्लूस गेट का मुख्य काम क्या है, जब स्टिल पॉइंट में सिल्ट की मात्रा बढ़ जाती है तो ये इसको डाउन स्ट्रीम में निकालने का काम करती है समय समय पर। हेड रेगुलेटर से पानी कितना नहर में देना है उसको कंट्रोल करना है, समझ गए होंगे चीजों को। फिश लैडर क्या होता है, मछलियों को अप स्ट्रीम से डाउन स्ट्रीम में शांतिपूर्वक ले आने की व्यवस्था होती है। दूसरा लॉग सूट क्या होता है, लॉग सूट देखिए इसी के साथ में मछली सीढ़ी जो है ना आपकी फिश लैडर, उसी के साथ में एक डाउन स्ट्रीम में इस टाइप से नाली बनी होती है। देखिए ये आपको सीधा जरूर दिख रहा है, लेकिन ये स्लोप है, रैंप है एक तरह का। ये इसको अगर हम लोग ऐसे लिखें तो एक तरह का रैंप है। रैंप मतलब होता है ढालू सतह। इस ढालू सतह को क्यों बनाया गया है, जब बियर ऐसे ऊपर है ऐसे तो बियर, अच्छा पहले क्या होता था ना कि ट्रांसपोर्ट वगैरह का काम, लकड़ियां वगैरह पेड़ की कटाई होती थी ना, तो लकड़ियों को एक जगह से दूसरे जगह भेजना है तो नदी में छोड़ दिया जाता था और नदी के पानी के फ्लो के सहारे वो जहां जाना होता था वो चली जाती थी। तो जब इस तरीके से नदी के पानी में लकड़ियां जाती थी, अब मान लीजिए वियर बीच में आया, लेवल उठा और फिर अचानक से ड्रॉप हुआ, तो उससे प्रॉब्लम होगी। तो इसलिए जब लकड़ी के लट्ठों को ले जाना होता था तो उनके लिए एक छोटी सी रैंप नुमा ऐसे स्लोपी नाली बना दी जाती थी। स्लोपी नाली से क्या होगा, लट्ठे उसमें से होके आराम से गिरेंगे और डाउन स्ट्रीम में होते हुए फिर आगे निकल जाएंगे। तो this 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 channel is known as log chute, यानी लट्ठावाही नालिका, ठीक है ना, हिंदी में बोलते हैं लट्ठावाही नालिका। लॉक चैनल, लॉक चैनल देखिए यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। जब यहाँ से सब कुछ हो ही रहा था तो फिर नदी को यहाँ से नहर को जोड़ने की क्या जरूरत थी? जरूरत इसलिए थी कि जब भी कभी ऐसा होता है कि कोई नाव वगैरह को ले जाना हो या फिर कोई शिपिंग का प्रोसेस हो या किसी भी एक चीज को दूसरे जल तल पे उतारना हो, ये जरूर नहीं, ये it is not an essential part of this, या this one is also not an essential part. इसको बाद में क्यों बनाया? ये इसेंशियल पार्ट नहीं है इसका, इसेंशियली मतलब जरूरी। आजकल ट्रांसपोर्ट के लिए लकड़ियों को पानी से भेजना जरूरी नहीं है, इसलिए इनका भी जरूरत नहीं है। और ये, ये लॉक चैनल क्या होता है, नाव वगैरह आ रही है तो नाव को तो कुदाएँगे नहीं यहाँ से भाई। नाव को अगर नदी से नहर में या नहर से नदी में ले जाना हो तो साइड से एक चैनल दे दी जाती थी जिससे पानी होकर के आराम से इसमें उतार दिया जाता था। तो इनको कहते थे हम लोग लॉक चैनल। I hope सब सारा सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा पार्ट। ये जरूरी नहीं कि आप बनाए डायग्राम में, और ये भी जरूरी नहीं है, लेकिन इनके बारे में बता देंगे तो इंपैक्ट अच्छा पड़ेगा। पहले बनाया जाता था, अब ज्यादा जरूरत नहीं है। This one is still prevention work, still sorry silt prevention work. Silt prevention का मतलब क्या होता है? सिल्ट को प्रिवेंट करना। कहाँ जाने से, क्या कर रहा है सिल्ट, आपको मार थोड़ी रहा है कि उसको प्रिवेंट करेंगे। सिल्ट को कैनाल में जाने से रोकने की व्यवस्था करने को ही सिल्ट प्रिवेंशन वर्क कहते हैं, ठीक है। सिल्ट प्रिवेंशन क्यों किया जाता है, मैंने अभी भी बताया कि silt is a major problem. आप यहाँ नदी के पानी में इतना ज्यादा सिल्ट होता है तो उसको अगर कैनाल से ले भी गए ना, कितना भी, अभी देखिए काफी हद तक सिल्ट हमने रोका, लेकिन फिर भी कैनाल में काफी मात्रा में सिल्ट चली जाती है। इन सिल्ट को आगे जाके कैनाल से निकाला भी जाता है। सिल्ट को एक्सट्रैक्ट करने के, हटाने के, प्रिवेंट करने के लिए कई व्यवस्थाएँ हैं जिनके बारे में डिटेल में हम लोग अगले लेक्चर में बात करेंगे कि सिल्ट प्रिवेंशन वर्क क्या है, उसके बारे में डिटेल में आगे बात करेंगे, क्योंकि ये कई बार आपके एग्जाम में आता है कि what is the process which are adopted for silt prevention, तो इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो आप शॉर्ट में तो इसको बना के समझा लेंगे ना कि ये क्या क्या है, लेकिन इसके बारे में थोड़ा सा अभी समझ लेते हैं हम लोग। वियर और बैराज क्या, बाकी चीजें तो आसान है, फिर स्लाइडर वगैरह सब आपने समझ लिया, थोड़ा थोड़ा लिखेंगे। वियर और बैराज में बेसिक अंतर कई बार पूछ देता है आपसे एग्जाम में, तो इस पॉइंट को हम लोग अभी डिटेल में अभी समझेंगे तुरंत, और इसको सिल्ट प्रिवेंशन वर्क को हम लोग अगले लेक्चर में समझेंगे। और इसी के बाद कैनाल हेडवर्क जो एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिससे क्वेश्चन आना है वो खत्म हो जाएगा। I hope सारा सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो मैं यहाँ से मिटा रहा हूँ सिल्ट प्रिवेंशन को छोड़ के, और बाकी देखिए वियर और बैराज के बारे में समझ लेते हैं, ठीक है। तो दोनों ही, चाहे वियर हो चाहे बैराज हो, ठीक है ना, वियर हो या बैराज हो, दोनों का काम क्या है, नदी के अपस्ट्रीम में पानी के लेवल को ऊपर उठाना। How dam is different from them, dam इनसे किस तरीके से अलग है। तो डैम को अगर अलग करने की बात करें तो dam is basically design to store the water. Dam का मुख्य काम क्या होता है, पानी को स्टोर करना। जबकि स्टोर मतलब store for a particular time of period, particular period of time. क्यों? क्योंकि भाई अगर कोई प्रॉब्लम आ गई, पानी का जरूरत पड़ने लगा, तो हमारे पास कुछ स्टोर्ड वाटर रहे, इसके लिए हम क्या करते हैं, डैम में पानी को क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। तो अब एक चीज समझिए, यहाँ पर अब वियर का क्या कहानी है? वियर इस टाइप से होता है कि मान लीजिए नदी में इस टाइप से पानी बह रहा है, ठीक है ना, तो इस टाइप से बहता है, इसी लेवल पर निकल जाता है। लेकिन हमने यहाँ पर क्या किया, हमने यहाँ पर पानी को रोक दिया, यहाँ पर पानी को हमने रोक दिया, किसके, नदी के पानी को, और इसके ऊपर दीवार और बना के इसके ऊपर और ऐसे रोक दिया, ठीक है, ऐसे। अब क्या होगा, पानी इस लेवल पर तो जाएगा नहीं। अब पानी का, अच्छा यहाँ पे क्या हुआ, नीचे स्थायी कोई इस टाइप से बांध दिया इसको हमने। इसको ऐसे क्यों बना रहा हूं मैं, ये सब सपोज करिए कि मैसोनरी स्ट्रक्चर है, ठीक है, मैसोनरी स्ट्रक्चर है। अब एक बात है, जब नदी का पानी यहाँ से जा रहा था तो अब ये ऊपर उठना शुरू करेगा, ऊपर उठना शुरू करेगा, ठीक है, ऊपर उठा और यहाँ से फिर निकलना शुरू किया और यहाँ पर जाने लगा। और पानी जाहिर सी बात है जब यहाँ गिरेगा इस टाइप से तो काफी प्रेशर देगा, इस वजह से इस साइड में हम मैसोनरी को थोड़ा और पक्का और मजबूत बनाते हैं, ठीक है। तो जब भी कोई ऐसा स्ट्रक्चर हो जिसमें पानी का लेवल देखिए यहाँ से ऊपर उठा और फिर डाउन स्ट्रीम में चला गया, लेकिन इसके ऊपर से पानी होके जाने लगे, तो इस स्ट्रक्चर को हम लोग कहते हैं ये क्या है, वियर है, ठीक है ना। दूसरा हम लोग अगर बात करते हैं किसकी, बैराज की। अब बैराज यहाँ से मैं मिटा दो, बैराज का भी सेम काम है, पानी के लेवल को ऊपर उठाना, लेकिन how it is different from this. तो बैराज के केस में ये होता है कि अगर नदी का लेवल यहाँ पे ऐसे जा रहा है तो हम बैराज के केस में क्या करते हैं, यहाँ पे ध्यान समझिएगा चीजों को, सेम सब कुछ है, ऊपर बस हमने क्या किया, एक फाटक ऐसे, इसके एक नहीं है कई सारे फाटक हैं, इसके अंदर फाटक लगाया ऐसे। अब क्या होगा जानते हैं इससे, अब ये है फाटक इसका, ठीक है, ये फाटक। अब पानी का लेवल इससे काफी ऊपर उठ रहा है ऐसे, ये कभी भी पानी का लेवल इसके ऊपर नहीं जा सकता, इसके ऊपर कभी भी पानी का लेवल जाके ऊपर से नहीं गिरेगा। जब भी पानी को ले जाना होगा इसके ऊपर तो इनको खींच करके इन फाटकों को उठाया जाएगा और तब पानी इसके नीचे जाना शुरू होगा इन फाटकों। जब फाटक को इस रेगुलेट करके उठाया जाएगा तो इसके ऊपर जाएगा। तो इससे एक चीज और समझिएगा जरा, यहाँ पे इसके लिए यहाँ पे फाटकों के लिए इनके हिसाब किताब को देखने के लिए यहाँ पर एक रोड भी बनाई जाती है ऐसे, और चौड़ा कर लीजिए इसको, एक चौड़ी सड़क बनाई जाती है चौड़ी सड़क का क्या काम होता है भाई? अगर आप देखिए वियर में जा रहे हैं तो वियर में देखिए पानी जा रहा है ना, कोई आर पार जाने की व्यवस्था, ये सब क्रॉस सेक्शन है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, ये सब क्रॉस सेक्शन है। तो क्रॉस सेक्शन में आपको दिख रहा है कि आप कभी भी कोई आदमी इधर से जाए और उधर कैसे जाएगा, पानी लगातार इसके ऊपर से बह रहा है, और नहीं भी बह रहा है तो कौन रिस्क लेने जाए, कहीं पानी बढ़ गया तो आने लगेगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, बैराज में कभी पानी ऊपर से नहीं जाता है, इन फाटकों को खोलने पर ही पानी उसके अंदर से जाता है। एक चीज और ध्यान से समझिएगा, फाटक जो है ना यहाँ पे थोड़ा सा गलत है, इसलिए गलत है क्योंकि ये इसके ऊपर ही जाने लगेगा। फाटक हमेशा जो बने होते हैं वो कैसे बने होते हैं, यहाँ पे समझिए इनको आप, फाटक यहाँ नीचे बने होते हैं, ठीक है, ऐसे यहाँ पर नीचे फाटक बने होते हैं। इससे क्या होगा मैं बता रहा हूँ, ये इसके साथ ऐसे जुड़ा होता है। अब अगर इन फाटक को खोलेंगे तो पानी हमेशा होता हुआ इधर निकलेगा, ठीक है। लाइक ऊपर मैंने क्यों गलत बना दिया था, थोड़ा सा ऐसे समझिए, क्योंकि रोड पर से ही जा करके, रोड पर जा करके ही रेगुलेट किया जाता है। इन फाटकों को उठाना है तो इन रोड पर से कोई भी आदमी इधर उधर करके अपना जा सकता है, आर पार चलने फिरने की व्यवस्था होती है, ठीक है ना। और जब इससे खींच करके इस रस्सी से या कोई भी रेगुलेटरी वर्क ऐसा होगा, चेन वगैरह बनी होगी जिससे खींचा जाएगा और ये फाटक ऊपर उठेंगे तो पानी इन्हीं से होके क्या हो जाएगा, नीचे चला जाएगा। नहीं तो लेवल इसका पानी का क्या हो गया है, ऊपर उठ गया। तो ये, ये रोड को हम लोग क्या कहते हैं, सर्विस रोड। सर्विस रोड क्यों कहते हैं भाई, सर्विस रोड क्यों कहते हैं? क्योंकि ये बैराज की देख रेख के और सर्विस के काम आता है, इसलिए इनको हम लोग सर्विस रोड कहते हैं। ये इनका एक तरह से रेगुलेटर है, रेगुलेट करने के लिए, इसको रेगुलेट करने के लिए। और ये इसका आप स्ट्रीम है, और ये जो पानी इसमें से इसके फाटक उठाने पे नीचे से जाएगा वो इसका क्या हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम हो जाएगा, ठीक है। तो वियर और बैराज आप लोगों ने दोनों देख लिया, और वियर बैराज में मुख्य अंतर क्या होता है मैं पढ़ देता हूं उसको फटाफट आप लोग सुन लीजिए कि वियर और बैराज में मुख्य अंतर क्या होता है। सबसे पहले जो वियर होता है उसमें पानी उसके आर पार होकर के बहता है, जबकि इसमें क्या होता है, जो पानी होता है वो इसके अंदर फाटकों की मदद से बहता है, कभी भी बैराज के ऊपर से पानी होकर के नहीं बहता है, ठीक है ना। वियर के केस में पानी को थोड़ा ही ऊंची तक दीवार से मेंटेन किया जाता है, मतलब अगर वियर की ऊंचाई देखें तो कम होती है, लेकिन बैराज की ऊंचाई आप काफी ज्यादा रख सकते हैं, क्योंकि ज्यादा रखेंगे तो भी कोई दिक्कत, इसकी ऊंचाई ज्यादा रखेंगे तो बहुत बड़ा फाल मिलने वाला है, लेकिन बैराज की ऊंचाई ज्यादा रखने से कोई दिक्कत नहीं, नीचे से फाटकों से पानी क्या हो जाएगा, निकल सकता है। आगे यहाँ पे अगली बात करते हैं, कि वियर की ऊंचाई कम होने की वजह से, वियर की ऊंचाई कम होती है, जिसके वजह से पानी क्षेत्रों में कम दूरी तक फैलता है। लाइक अगर हम पानी ऐसे बह रहा था, जब हम इसको रोकेंगे तो ये ऊपर उठेगा तो दाएँ बाएँ भी तो फैलेगा और ये कम क्षेत्रों तक फैलता है। लेकिन अगर बैराज के केस में देखें तो पानी बहुत दूर तक फैलेगा, क्योंकि ये काफी ऊँचे ऊँचे बैराज बनाए जाते हैं, ठीक है ना। तो ये सब वियर बैराज में मुख्य अंतर है। और भी देख लेते हैं हम लोग क्या क्या है, देखिए जरा। अच्छा, इसमें एक चीज और है कि वियर के केस में अगर देखा जाए तो काफी ऊपर से पानी होके जा रहा है, नीचे सिल्ट एकत्रित होती जा रही है, मतलब इस जोन में पूरा सिल्ट इकट्ठा हो गया, पानी में जो बालू या सिल्ट घुला था वो नीचे इकट्ठा होने लगा, तो इसके वजह से धीरे धीरे चोक होने लगता है। जबकि बैराज के केस में फाटक काफी नीचे लगे हैं तो सिल्ट इसके अंदर इकट्ठा भी हो रहा है, तो जब फाटक उठाएँगे तो सिल्ट इनके अंदर से आराम से पूरी की पूरी निकल जाएगी, ठीक है। अगला चीज है कि इसमें देखिए वियर जो है ना बनाने में बहुत आसान है, मतलब इसको बनाएँगे तो एक दीवार केवल बना देनी है, फाटक वाटक लगाना, उसको रेगुलेट करना, सर्विस रोड, मतलब ये इजी है बनाने में। शुरुआत में तो इजी है बनाने में, लेकिन ये सक्सेसफुल नहीं है, काम अच्छा नहीं करता है। जबकि बैराज शुरुआत में तो बनाने में प्रॉब्लम आती है, लेकिन इसको रेगुलेट करके इसको बाद में इससे यूजफुल है, ये ये यूजफुल कम है, बनाने में इजी है लेकिन यूजफुल कम है, जबकि बनाने में प्रॉब्लम तो करता है लेकिन ये बहुत यूजफुल हो जाता है, ठीक है ना। इसमें Diversion हेडवर्क की वजह से देखिए, जैसे मान लीजिए वियर काफी ऊँचा हुआ और पानी ऊपर बढ़ने लगा और फिर तेजी से कैनाल में पानी जाने लगा, तो वियर में कोई कंट्रोल नहीं होता है। जबकि इसमें क्या होता है, फाटकों को ऊपर नीचे करके जितना पानी हो सकता है कैनाल में भेजिए, बाकी पानी डाउन स्ट्रीम में निकाल दीजिए, तो फाटकों पर पूरा कंट्रोल होता है, ठीक है ना। तो वियर बैराज में बेसिक ये सब डिफरेंस दोनों आपके थे, मैंने पढ़ के सुना दिया आपकी बुक से ही, और आप लोग अपनी बुक से ही इसको एक बार रीडिंग लगा लेंगे तो पूरा चीज आपका क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और भी इसमें टॉपिक मैंने बताया कि अब एक silt excavator silt prevention work जो है वो टॉपिक बचा हुआ है, उसके बारे में थोड़ा सा दो तीन टाइप है उसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। और हेडवर्क से बस इतना ही क्वेश्चन आता है, सबके बारे में थोड़ा थोड़ा लिखना, बियर बैराज को अलग से दे सकता है, इसलिए इनके बारे में मैंने अलग से आपको बता दिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा लेक्चर में कि क्या वियर है, बैराज है, हेडवर्क का कैसे काम है, पानी को कैसे घुमाना जाना है। अगर क्वेश्चन आया तो कम से कम पाँच नंबर में आता तय है, अगर डायग्राम बना करके नाम लिख के थोड़ा थोड़ा समझा दिया तो तय है आपका। तो I hope lecture समझ में आ रहा है। तो फिर अब लेक्चर को शेयर करिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए। जितना ज्यादा आप लोग मुझे मोटिवेट करेंगे मैं मोटिवेट होकर लेक्चर बनाता रहूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।